दोस्तों, इस वक्त की बेहद बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां पर दोस्तों तीसरे T20 मुकाबले के लिए यह 11 खिलाड़ी शामिल होंगे, बड़े बदलावों के साथ उतर सकती है टीम इंडिया। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Cricket DekhoJi में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि भारत और श्रीलंका के बीच खेले जाने वाले तीसरे T20 मुकाबले के लिए टीम इंडिया में कौन से 11 दिग्गज खिलाड़ियों के साथ टीम इंडिया मैदान पर उतरने वाली है, भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन क्या होने वाली है दोस्तों आज हम आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आपको भी लगता है कि तीसरा T20 मुकाबला टीम इंडिया जीत कर यह सीरीज भी अपने नाम कर लेगी, तो दोस्तों इस वीडियो को दिल से लाइक ज़रूर करें। दोस्तों आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट सिर्फ 1000 लाइक का है, तो दोस्तों भारतीय टीम को सपोर्ट ज़रूर करें, इस वीडियो को दिल से लाइक ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, भारत और श्रीलंका के बीच तीन T20 मुकाबलों की सीरीज चल रही है। पहला T20 मुकाबला 5 जनवरी को खेला जाना था, जो कि बारिश के कारण रद्द हो गया, और दूसरा T20 मुकाबला टीम इंडिया ने 7 विकेट से जीत लिया। तो दोस्तों अब यह सीरीज अब भारतीय टीम ने 1-0 से इस सीरीज में बढ़त बना ली है। अब तीसरा T20 मुकाबला अगर टीम इंडिया जीत जाती है तो इस सीरीज को भी वह जीत जाएगी। दोस्तों भारत और श्रीलंका के बीच तीसरा T20 मुकाबला 10 जनवरी 2020 को खेला जाना है। यह T20 मुकाबला पुणे के महाराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में खेला जाएगा। इस T20 मुकाबले की शुरुआत शाम 7 बजे से होगी और आप इस T20 मुकाबले को स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क पर भी देख सकते हो। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं भारत और श्रीलंका के बीच होने वाले तीसरे T20 मुकाबले के लिए टीम इंडिया की प्लेइंग 11 क्या होने वाली है, कौन से 11 खिलाड़ियों के साथ टीम इंडिया मैदान पर उतरने वाली है, तो चलिए विस्तार से जान लेते हैं। दोस्तों बात करें यहां पर नंबर 1 खिलाड़ी की, तो दोस्तों यहां पर आएंगे केएल राहुल। जी हां दोस्तों, सलामी बल्लेबाज के रूप में भारत की ओर से केएल राहुल पर अहम जिम्मेदारी होगी। राहुल लगातार रन बनाते आ रहे हैं, जिसके कारण पुणे में भी वह बड़ी पारी खेलकर भारतीय टीम को एक और जीत दिलाने का पूरा प्रयास करते हुए नजर आएंगे, जिससे वह प्लेइंग 11 में भी अपनी जगह पूरी तरह से पक्की कर सके, साथ ही में टीम इंडिया को भी जीत दिला सके। दोस्तों बात करें यहाँ पर नंबर 2 खिलाड़ी की, तो यहाँ पर आते हैं दोस्तों शिखर धवन। जी हाँ दोस्तों, टीम इंडिया के गब्बर शिखर धवन पिछले मैच में चोट के बाद वापसी की है। जी हाँ दोस्तों, जहां पर उन्होंने अच्छी शुरुआत की थी, लेकिन उसके बाद वह उसे जारी नहीं रख सके। दोस्तों अब पुणे के मैच में शिखर धवन एक बड़ी और मैच जिताऊ पारी खेलकर खुद पर उठ रहे सवालों का जवाब दे सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, शिखर धवन के अलावा प्लेइंग 11 में भी अपनी जगह पक्की करना चाहेंगे, क्योंकि शिखर धवन भी अभी रिस्क, रिस्क फ्री हैं, क्योंकि अभी रोहित शर्मा जब टीम इंडिया में वापसी करेंगे तो उस वक्त देखना होगा कि शिखर धवन को मौका मिलता है या नहीं, क्योंकि केएल राहुल भी ओपनिंग में शानदार प्रदर्शन कर सकते हैं। तो ऐसे में दोस्तों आप सभी से हमारा सवाल है कि आपको कौन सी ओपनिंग जोड़ी अच्छी लगती है, केएल राहुल और रोहित शर्मा की, या तो फिर रोहित शर्मा और शिखर धवन की? उसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दे। तो चलिए अब जान लेते हैं नंबर तीन खिलाड़ी की। तो यहाँ पर आएंगे दोस्तों विराट कोहली। जी हाँ दोस्तों, पिछले मैच में नंबर चार पर खेलते हुए कप्तान विराट कोहली ने अच्छी पारी खेली थी, लेकिन अब पुणे में एक बार फिर से वह नंबर तीन पर खेलते हुए नजर आएंगे। दोस्तों आप सभी को बता दें कि पिछले मैच में विराट कोहली नंबर चार पर बल्लेबाजी करने के लिए आए थे, लेकिन अब तीसरे T20 मुकाबले में वह नंबर तीन पर आप सभी को बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे। दोस्तों विराट कोहली जिस तरह के फॉर्म में चल रहे हैं उसके कारण पुणे में भी भारतीय टीम को उनसे एक और बड़ी पारी की उम्मीद होगी और हम इच्छा और हम उम्मीद करते हैं कि वह शानदार प्रदर्शन करें। दोस्तों बात करें यहाँ पर नंबर चार खिलाड़ी की, तो यहाँ पर आते हैं दोस्तों श्रेयस अय्यर। जी हाँ दोस्तों, नंबर चार पर श्रेयस अय्यर अब अपनी जगह पूरी तरह से पक्की कर चुके हैं। इंदौर में भी उन्होंने एक छोटी लेकिन बड़ी और अहम पारी खेलकर खुद को साबित कर दिया था। और दोस्तों अब पुणे के मैदान पर भी श्रेयस अय्यर एक बार फिर से भारतीय टीम के लिए मैच जिताऊ पारी खेलने का पूरा प्रयास करेंगे। और यहाँ पर श्रेयस अय्यर के पास भी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि टीम इंडिया की तरफ से खेलते हुए शानदार प्रदर्शन करे और टीम इंडिया को इस सीरीज से भी जिताए। दोस्तों बात करें यहाँ पर नंबर पाँच खिलाड़ी की, तो यहाँ पर आते हैं ऋषभ पंत। जी हाँ दोस्तों, विकेट कीपर बल्लेबाज के रूप में ऋषभ पंत को एक बार फिर से मौका मिल रहा है। दोस्तों पिछले मैच में उन्होंने बतौर विकेट कीपर सुधार देखने को मिला था। जी हाँ दोस्तों, जबकि बल्लेबाजी करने का उन्हें मौका ही नहीं मिला। अब पुणे में भी ऋषभ पंत अच्छा प्रदर्शन करके और आलोचकों को करारा जवाब देने का पूरा प्रयास कर सकते हैं, क्योंकि ऋषभ पंत जिस दौर से चल रहे हैं, अभी फिलहाल में ऋषभ पंत फॉर्म में चल रहे हैं, ऐसे में वह उन्हें अगर मौका मिलता है तो उस मौके को वह भुना सकते हैं, उस मौके पर जमकर वहां पर रन भी बरसा सकते हैं। तो ऐसे में दोस्तों नंबर छः खिलाड़ी की बात करें तो यहाँ पर आते हैं शिवम दूबे। जी हाँ दोस्तों, यह एक युवा ऑलराउंडर खिलाड़ी शिवम दूबे को इंदौर के मैच में बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों ही करने का मौका नहीं मिला था। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ शिवम दूबे गेंदबाजी करते हुए, सॉरी दोस्तों, शिवम दूबे सिर्फ फील्डिंग करते हुए नजर आए थे। लेकिन दोस्तों अब पुणे के मैच में उन्हें विराट कोहली पूरा मौका देना चाहेंगे, जिससे शिवम दूबे खुद को एक अच्छे खिलाड़ी के रूप में साबित कर सकेंगे और साथ ही में बतौर फील्डर भी उनका प्रभाव मैदान पर नजर आता है, शानदार तरीके से फील्डिंग करते हैं। तो देखने वाली बात होगी कि किस तरह से वह बेहतरीन तरीके से प्रदर्शन करते हैं। दोस्तों बात करें अब यहाँ पर नंबर सात खिलाड़ी की, तो यहाँ पर आते हैं वाशिंगटन सुंदर। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि स्पिन ऑलराउंडर के रूप में वाशिंगटन सुंदर ने लगातार अपने प्रदर्शन से सभी को प्रभावित किया है। गेंद के साथ पिछले मैच में उनका प्रदर्शन बहुत ज़्यादा अच्छा रहा था, लेकिन अब पुणे के मैदान पर वाशिंगटन सुंदर गेंद के साथ ही मौका मिलने पर बल्ले के साथ भी अपना प्रभाव छोड़ने का पूरा प्रयास कर सकते हैं। तो ऐसे में दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या वाशिंगटन सुंदर को मौका मिलना चाहिए? उसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। साथ ही में दोस्तों अब बात करते हैं नंबर आठ खिलाड़ी की, तो यहाँ पर आएंगे शार्दुल ठाकुर। जी हाँ दोस्तों, तेज गेंदबाज के रूप में शार्दुल ठाकुर ने पिछले मैच में अपने गेंदबाजी से बहुत ज़्यादा प्रभावित किया है। दोस्तों जहाँ पर उन्होंने तीन विकेट भी लिए हैं। अब पुणे के मैदान पर भी शार्दुल ठाकुर अच्छा प्रयास करना चाहेंगे, जिससे कि वह टीम में अपनी जगह को बरकरार रख सके। साथ ही में शार्दुल ठाकुर अंत में बल्ले के साथ भी योगदान दे सकते हैं। आपने देखा होगा कि वेस्टइंडीज़ के खिलाफ खेले गए आखिरी वनडे मुकाबले में शार्दुल ठाकुर ने बहुत अच्छा प्रदर्शन करते हुए अपने बल्ले से शानदार तरीके से बेहतरीन रन बनाते हुए टीम इंडिया को एक ऐतिहासिक जीत दिलाई थी और यह जीत हर किसी को याद है। तो ऐसे में शार्दुल ठाकुर का तो मौका यहाँ पर बनता है। दोस्तों बात करें यहाँ पर नंबर दो खिलाड़ी की, तो दोस्तों नंबर नौ पर आएंगे कुलदीप यादव। जी हाँ दोस्तों, जिस तरह का प्रदर्शन कुलदीप यादव ने अपनी वापसी के बाद किया है उससे सभी बहुत ज़्यादा प्रभावित हो चुके हैं। अब पुणे के मैदान पर भी वह अपना प्रदर्शन जारी रखने का पूरा प्रयास करते हुए आप सभी को नजर आ सकते हैं, जिससे कि वह न्यूजीलैंड के दौरे पर भी टीम की पहली पसंद बने रहेंगे। ऐसे में पिछले मैच में उन्होंने महत्वपूर्ण मौके पर विकेट लिए थे, इसलिए उन्हें dream eleven game changer of the match का अवार्ड भी दिया गया था। तो दोस्तों बात करें यहाँ पर नंबर दस खिलाड़ी की, तो यहाँ पर आएंगे नवदीप सैनी। जी हाँ दोस्तों, अपने गति से नवदीप सैनी ने सभी को प्रभावित किया है, जिसके कारण सभी दिग्गज ने उनकी जमकर तारीफ की है। अब पुणे के मैदान पर भी नवदीप सैनी अपने प्रदर्शन से सभी को बहुत ज़्यादा प्रभावित करके टीम में अपनी जगह पक्की करने का पूरा प्रयास करते हुए नजर आएंगे। और दोस्तों आप सभी को बता दें कि नवदीप सैनी को दूसरे T20 मुकाबले में मैन ऑफ द मैच का अवार्ड भी दिया गया था। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर नंबर ग्यारह खिलाड़ी की, तो यहाँ पर आते हैं जसप्रीत बुमराह। जी हाँ दोस्तों, चोट के बाद जसप्रीत बुमराह ने इंदौर में वापसी की थी, जहां पर उनका प्रभाव नजर आया था। अब पुणे के मैदान पर भी वह खुद को चोट के बाद पूरी तरह से साबित करना चाहेंगे।
जिससे कि वह टीम के लिए एक बार फिर से अहम खिलाड़ी की छवि को सा, साबित कर सकते हैं और यह एक उनके लिए सही मौका है। बुमराह ने पुणे में पहले भी बहुत अच्छा प्रदर्शन कर सकते कर चुके हैं, तो ऐसे में देखने वाली बात होगी कि जसप्रीत बुमराह किस तरह से प्रदर्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों आप सभी से हमारा सवाल है कि भारत और श्रीलंका के खिलाफ होने वाले तीसरे T20 मुकाबले को कौन जीतेगा, उसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। साथ ही में दोस्तों हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपकी प्लेइंग इलेवन क्या है, आप कौन से 11 खिलाड़ियों के साथ मैदान पर उतर सकते हो, आपके क्वेश्चंस क्या है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि हम उन क्वेश्चंस का जवाब दे सकें। तो चलिए दोस्तों फटाफट से इस वीडियो को अभी के अभी एक लाइक ज़रूर करें और दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और उसके बाद दोस्तों ध्यान से उस घंटे वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल पे सिलेक्ट ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही।